Hi everyone, let's crack UPSC CSE Hindi में आप सभी का भरपूर स्वागत है। एक सवाल जो कई विद्यार्थी मुझसे पूछते रहते हैं और वो सवाल है, ias की तैयारी करने का सही समय कौन सा है? दो तरीके से इस सवाल का जवाब मैं दूंगा क्योंकि सवाल के भी दो तरीके हैं। पहला सवाल कि पूरे साल भर में तैयारी की शुरुआत कब करें, और दूसरा सवाल कि कौन से आयु वर्ग का विद्यार्थी UPSC की प्रिपरेशन को स्टार्ट करता, कर सकता है। सबसे पहले सवाल के जवाब में कि पूरे साल भर में तैयारी की शुरुआत कब करनी चाहिए, तो मैं आपको बता दूं कि जनरली UPSC का जो प्रीलिम्स की परीक्षा होती है, जिसको पहली परीक्षा पीटी की परीक्षा कहते हैं, ये मई के महीने में होती है जनरली। कभी फर्स्ट वीक ऑफ जून भी आ सकता है, बट अभी पिछले चार पांच वर्षों से मई के महीनों में इस परीक्षा को आयोजित किया जा रहा है। और जैसे कि आप जानते हैं कि UPSC की तैयारी में लगभग 12 से 15 महीने का समय सिलेबस को पूरा करने में लगता है। तो यदि कोई विद्यार्थी UPSC की तैयारी में लगना चाहता है और उसे आने वाले समय में परीक्षा देनी है, तो एक आइडियल टाइम यही है कि आप प्रीलिम्स से लगभग 15 महीने 16 महीने पहले तैयारी करें। यह एक अच्छा समय होता है। यदि आप 2 साल और 3 साल पहले प्रिपरेशन करते, जैसे कि आजकल मैं कई विद्यार्थियों में देख रहा हूं, और यह बहुत पॉजिटिव साइन है सीरियसनेस को लेकर, तो मैं कहूंगा कि वो भी एक बेहतरीन डिसीजन होता है यदि विद्यार्थी निरंतर उन पूरे 2-3 वर्षों में इसकी न केवल गहराई से तैयारी करे बल्कि पूरी ईमानदारी पूर्वक 3 साल तक तैयारी करता रहे। पर यहां मैं एक और चीज बता दूं, मैंने ऐसे कई विद्यार्थी भी देखे हैं जो एग्जाम में से 6 महीने पहले तैयारी की शुरुआत करते हैं, प्रीलिम्स भी निकाल देते हैं, मेंस भी निकाल देते हैं, और पहले प्रयास में ठीक है टॉप 10 में नहीं आ पाते लेकिन अच्छी रैंक हासिल कर लेते हैं। ऐसे 2013 में मेरे एक विद्यार्थी थे, 2017 में मेरा एक विद्यार्थी था। कहने का अभिप्राय यह है कि कई विद्यार्थियों की अपनी क्षमताएं भी होती है, पर पहले सवाल का जवाब यही है कि यदि आप सच में UPSC की प्रिपरेशन में उतरना चाहते हैं तो एटलीस्ट 10 से 15 महीने पहले प्रिपरेशन की शुरुआत करिए, क्योंकि सिलेबस बहुत बड़ा है, उसे कवर करने में समय लगता है। बाकी एक छोटी सी विनती, कई पेरेंट्स को मैं देखता हूं कि वह अपने सपनों को अपने बच्चों के माध्यम से पूरा करना चाहते हैं। मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं के बच्चे UPSC की प्रिपरेशन को न प्रारंभ करें। वे क्लासेस देखें, जानकारी को बढ़ाने के लिए, जनरल नॉलेज के लिए, अवेयरनेस को बढ़ाने के लिए वो क्लासेस देखें, लेकिन ट्वेल्थ क्लास के बाद ही प्रिपरेशन स्टार्ट करें। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? उसका सबसे बड़ा कारण है क्योंकि UPSC के सिलेबस में कई ऐसे पहलू होते हैं, कई ऐसे डायमेंशन होते हैं जिसकी समझ एक आयु के बाद, एक मस्तिष्क की परिपक्वता के बाद ही आ पाती है। और मैं कई बार इस बात का समर्थक हूं कि जब उसकी समझ आएगी और उसी समय वो बात आ जाएगी तो आप उसे उसी दिशा में समझ और सीख पाएंगे जो शिक्षक चाहता है। इसलिए कक्षा 11 के बच्चे, कक्षा 9-10 के बच्चे अपनी जिंदगी का आनंद ले। हम इस पृथ्वी पर केवल परीक्षाओं को देने के लिए नहीं आए हैं। अब हम आते हैं इसके दूसरे सवाल पर कि ias की तैयारी करने का सही समय एक विद्यार्थी के रूप में किस आयु वर्ग के लिए है। तो माना जाता है कि बढ़िया प्रिपरेशन जब विद्यार्थी की उम्र 18 वर्ष से लेकर 25 वर्ष के बीच में होती है तो उस समय उसकी सीखने की क्षमताएं, उसकी एक प्रकार की जिज्ञासाएं, उसका आत्मविश्वास, उसके अंदर एक प्रकार का कौतूहल बना रहता है। समय के साथ वो कौतूहल, वो जिज्ञासा धीमे-धीमे कम होती है। पर मैं कोई मनोवैज्ञानिक नहीं हूं। हर व्यक्ति, हर मस्तिष्क अलग-अलग होता है। इसलिए कुछ ऐसे विद्यार्थी भी हैं जो 21-22 में शुरुआत करके भी सिलेक्शन नहीं ले पाए, और ऐसे विद्यार्थी भी हैं जो 30 और 32, या मैं कहूंगा कि बिल्कुल एक अटेम्प्ट पहले ही तैयारी की और सिलेक्शन ले गए। वो आपका कौशल और आपकी क्षमता पर भी निर्भर करता है। लेकिन यदि कोई विद्यार्थी सच में सिविल सर्विस को अपना करियर बनाना चाहता है तो मेरी विनती है कि वो अपने 18 वर्ष से लेकर 25 साल के बीच में डिसाइड करे। पर कुछ लोगों के पास जानकारी कई बार ग्रामीण पृष्ठभूमि होने के कारण बाद में पहुंचती है। तो जब भी आप प्रारंभ करें, बस इतना जरूर ध्यान दें कि यह मात्र एक परीक्षा है, इसलिए इसे 3 से 4 वर्ष का समय आप दे सकते हैं, इसकी कठिनाई और इस परीक्षा की प्रतिस्पर्धा को ध्यान में रखते हुए। जिंदगी नहीं देनी है, 10-12 साल मत लगाइए, 3 और 4 साल बहुत पर्याप्त हैं इस परीक्षा को क्वालिफाई करने के लिए और एक अच्छी रैंक आने के लिए। यदि आपको लगता है कि इन 4 अटेम्प्ट में, 3 अटेम्प्ट में आप बेहतर परिणाम नहीं ला पा रहे हैं, तो आप प्लान बी शुरू कर सकते हैं। आप जिंदगी के अन्य विकल्पों को भी तलाश सकते हैं। और इसीलिए मैं आपसे कहता हूं कि सिलेबस को पूरा करने का समय देखना पड़ता है, आपकी आयु देखनी होती है, संघ लोक सेवा आयोग का कैलेंडर, क्योंकि पूरे एक साल की यह परीक्षा होती है, इस कारण से हम ये मानते हैं कि आप अपने UPSC की जर्नी स्टार्ट जब भी करें तो ज्यादा से ज्यादा तीन से चार, अ, साल का प्रयास करें। और ये जो शुरुआती उम्र होती है, पेरेंट्स अगर मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं तो वो अपने बच्चों को अठारह से पच्चीस साल की उम्र में तय करने के लिए कहे कि क्या उन्हें सच में इस एग्जाम को सीरियसली देना है या नहीं। बाकी यदि ऐसा नहीं है कि आप अट्ठाईस साल की उम्र के और तो तैयारी नहीं कर सकते हैं। अपवाद इस दुनिया में हमेशा रहेंगे जब तक मनुष्य की जिज्ञासाएं, उसका आत्मविश्वास, उसकी महत्वाकांक्षाएं सीमाओं का उल्लंघन करती रहेगी। सभी को मैं बस इतना कहना चाहूंगा कि आज के सवाल के जो दोनों पहलू हैं, कक्षा बारहवीं से पहले तैयारी मत करिएगा, और दूसरा सबसे ज्यादा जरूरी है कि आप जब ias की तैयारी करने आते हैं तो एटलीस्ट दस पंद्रह महीने का गैप देकर तैयारी की शुरुआत करिए, क्योंकि पहली परीक्षा की तैयारी में इतना समय लग जाता है पूरे सिलेबस को कवर करने में। अंत में मैं बस वही कहना चाहूंगा कि अभी नहीं तो कभी नहीं में, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय हो जाएगी, बहुरी करेगा कब। जितना समय बीतता जाएगा उतना नुकसान आपका है। आप जिस समय जागे पूरी ईमानदारी और मेहनत के साथ प्रारंभ करिए। इसी के साथ हम इसी प्रकार की श्रृंखला में पुनः आपसे मुलाकात करेंगे ताकि उन सवालों के जवाब ढूंढ सके जो तैयारी करने के दौरान विद्यार्थी के सामने आते हैं।
एक बड़ा महत्वपूर्ण संदेश कि हमारे सी सेट का बैच 25 जुलाई से प्रारंभ होने जा रहा है। इस बार हम आपको दे रहे हैं एक बैच के साथ एक बैच फ्री, केवल इसलिए ताकि आप अपनी तैयारी और अपने सी सेट की कमी को शुरुआत में ही दूर कर ले और एटलीस्ट दो बार क्लास को कंप्लीट करें। बाकी एक लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए आपको दिया जा रहा है अनअकैडमी जीएस का सब्सक्रिप्शन, जिसमें आपको मिलता है पंद्रह महीने का सब्सक्रिप्शन सी सेट, जीएस और टेस्ट सीरीज का, जबकि आपके सामने है प्राइस इंक्रीज होने का जो भी, आ, सीजन है या जो टाइमिंग है वो नजदीक आ रहा है, तो कीमतें बढ़े उससे पहले आप अपने सब्सक्रिप्शन को सिक्योर कर लीजिए। और साथ ही साथ फाउंडेशन के लिए मंजिल Achievers बैच तथा 2026 के लिए न्यू बैच भी आ चुका है। यदि आप Unacademy UPSC Summit में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो फ्री रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, क्योंकि आपको मिलेंगे कई सारे ब्यूरोक्रेट्स, पॉलिटिशियन और उनके एक्सपीरियंस का अनुभव, ताकि आपको पता रहे कि क्या चीजें देखना जरूरी होती है एक सफल इंसान में, एक ब्यूरोक्रेट्स में, एक समाज सेवक में।
क्वालिटी एनरिचमेंट प्रोग्राम में मेंस वाले विद्यार्थियों का पुनः स्वागत है और आइकॉनिक अब और भी आइकॉनिक हो चुका है। AI based answer evaluation, AI based interview guidance, quick revision module. आपको इसमें मेंटर्स तो मिलेंगे जो आपके आंसर को चेक करेंगे, लेकिन इमीडिएटली एआई बेस्ड आंसर का जो फीचर है वो एक अद्भुत फीचर रहेगा। हमारा सी सेट का बैच यदि आप 20 जुलाई तक ज्वाइन करते हैं तो ये मात्र 9000 रुपए में उपलब्ध किया जा रहा है।
सभी को बेस्ट ऑफ लक, बाय।